हेलो हेलो हेलो, आज हम देखने वाले हैं बहुत सारी चीज़ें एक ही वीडियो में, which is your knocking क्या होती है, Octane Number कैसे निकालते हैं, एंड Reforming क्या होती है, एंड Anti-Knocking एजेंट क्या होते हैं। तो अगर आपको ये आता है तो आप ये और ये कर सकते हो, और ये एक सेपरेट टॉपिक है। तो इन सबको वन बाय वन देखते हैं। Let's start with knocking. तो Knocking बेसिकली नॉक नॉक कौन आया, तो यानी कि कोई अंदर आता है, जैसे सपोज करो दूसरा एग्जांपल ले रहे हैं, गेट में, गेट के लिए कोई, कोई गेट पे खड़ा है और अंदर आ रहा है, तो वो पहले नॉक करके आएगा, ठीक है। नॉक करने से पहले वो अंदर आ, अंदर नहीं आ सकता, राइट। तो इसी प्रकार से जब आप लो क्वालिटी का फ्यूल यूज करते हो तो आपका जो आईसी इंजन होता है उनके कंबशन बहुत स्मूथली वर्क नहीं करेंगे, क्योंकि लो क्वालिटी का फ्यूल यूज किया आपने, उससे क्या होगा, ऑक्सीडेशन बढ़ेगा और सी ओ टू बार बार बहुत ज़्यादा निकलेगा, ठीक है। तो last portion of fuel air mixture में क्या होगा, ये इग्नाइट हो जाएगा, जिससे ये एक्सप्लोजिव वॉयलेंस प्रोड्यूस करता है एज ए नॉक, ओके। यानी विस्फोटक होने से पहले ये छोटे-छोटे, अ, एक्सप्लोजिव करता है, जैसे लाइक सी ओ टू में, अ, सी ओ टू के रूप में एक तो बाहर निकलती है आपकी ऑक्सीडेशन होने के बाद, दूसरा वहाँ से साउंड निकलता है अलग-अलग, but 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 but, okay. So that is your knocking. So knocking tendency decrease with the increase in the compactness of the molecules, double bonds and the cyclic structure. अगर आपकी जो molecules use कर रहे हो that you are using into the fuel, अगर उसके पास molecules में डबल बॉन्ड्स है या साइक्लिक स्ट्रक्चर है तो उससे आपकी Knocking की टेंडेंसी डिक्रीज हो जाती है। और इसका फ-, इन जनरल अगर अपन डिक्रीज देखें तो सबसे पहले तो स्ट्रेट चेन पैराफाइन होते हैं, यानी कि एक स्ट्रेट होते हैं स्ट्रेट वे में, that comes in to जो उसमें सबसे ज़्यादा हायर Knocking होती है। फिर ब्रांच चेन में होती है, then ऑल्फेफाइन में होती है, then cycle paraffin में होती है, then aromatic में होती है। अब इसके अंदर एक चीज़ जैसे डायग्राम के थ्रू समझाऊँ आपको, जैसे ये वर्किंग साइकिल है फोर स्ट्रोक का आईसी इंजन का, जिसमें आपके सक्शन स्ट्रोक है, ये कंप्रेशन का है, ये पावर का है, ठीक है। ये आपके पिस्टन लग रहे हैं, ये फ्यूल एयर मिक्सचर है आपका, ये स्पार्क प्लग है, ठीक है। इसमें हो क्या रहा है देखो, यहाँ पर कंबशन का रेशियो कैसे निकलता है, volume of gas at the end of the suction stroke, ठीक है, सॉरी यहाँ पर, एंड अपॉन में volume of the gas at the end of the compression stroke, that is your V two. तो यहाँ पे जो निकल रहा है वॉल्यूम वो तो we one है, और यहाँ ये डिवाइड बाई जो कंप्रेशन में स्ट्रोक आ रहा है वो V two. So that is your combustion stroke, जिसमें सक्शन की आपको डिटेल दे रखी है, but this is not much useful for us. Mainly अपन को तो Knocking को अंडरस्टैंड करना था, जिसका अपन को अब आइडिया लग गया है किस तरह से होता है। It happens because the low quality of the fuel. Okay, now next अपन इसमें आगे बढ़ते हैं, आगे इसमें बढ़ते हैं Octane Number. तो Octane Number is something, uh, जो Knocking है उसी से रिलेटेड है। So the most common way of expressing knocking characteristics of a gasoline is on the arbitrary scale that is known as octane number. यानी कि Knocking को किस तरह से आप मैथमेटिकल फॉर्म में मेजर कर सकते हो, you can do using the octane number. How it is happen? So it has been found, uh, that n heptane knocks very badly.
And the isooctane is a more resistant to the knocking. Okay, so we can say कि इसका Octane Number बढ़िया होगा। तो जो एक तो स्ट्रेट चेन में है, ठीक है, उनका Octane Number आपका जीरो देखने को मिल रहा है, और जो आपके यहाँ पर थोड़े ब्रांच फॉर्म में देखने को मिल रहे हैं अपन को, that is your iso octane that comes into the with the octane number of hundred. अब ये Octane Number जीरो या हंड्रेड कैसे हुआ ये भी समझते हैं अपन। सो बेसिकली होता क्या है, जब आपका एन हेप्टेन है जो आपका स्ट्रेट चेन में था, ठीक है, वो क्या करता है, मैक्सिमम साउंड प्रोड्यूस करता है ड्यूरिंग द बर्निंग, यानी कि बहुत ज़्यादा Knocking परफॉर्म करता है। क्योंकि मैंने बताया था स्ट्रेट चेन पैराफाइन की सबसे ज़्यादा Knocking होती है, फिर आपकी ब्रांच, फिर एंड सोन होता है। तो एन हेप्टेन की सबसे ज़्यादा होती है, इसके कारण Anti-Knocking वैल्यू जो है हेप्टेन की होती है ना, वो वेरी लेस होती है, एंड उसको Octane Number से असाइन किया जा रहा है, that's why उसकी वैल्यू जीरो है। क्योंकि इसका साउंड यानी इसकी Knocking सबसे ज़्यादा है, तो इसका Anti-Knocking वैल्यू क्या होगी, कम होगी, जिसको अपन Octane Number से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ओके, सो इसकी वैल्यू जीरो है। सिमिलरली आइसो ऑक्टेन की बात करें तो उसके अंदर ब्रांच फॉर्म में है, यानी कि उसकी ऑक्टे Anti-Knocking वैल्यू है वो कम नहीं होगी, मतलब होगी कुछ ना कुछ। सो उसको असाइन किया जाता है Octane Number से, जिसकी वैल्यू हंड्रेड है। Thus octane number is a index of knocking of a gasoline in the internal combustion engine. Okay, so example of the petrol gives as much knocking which is a mixture. So अगर अपन एक एग्जांपल लें Knocking का, जिसके अंदर पेट्रोल है, जिसमें मिक्सचर है एटी परसेंट आइसो ऑक्टेन का और ट्वेंटी परसेंट है एन हेप्टेन का, तो उसका Octane Number क्या होगा भैया, एट्टी होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि अपन ने बता रखा कि एन हेप्टेन का Octane Number तो जीरो है, तो जीरो से बीस मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो आएगा। एट्टी परसेंट का Octane Number है आइसो ऑक्टेन का, आइसो ऑक्टेन का Octane Number हंड्रेड निकाला हुआ था, जो अपने पास एक पूरा चार्ट गिवन होता है, तो आइसो ऑक्टेन का हंड्रेड है, हंड्रेड है तो एट्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो Octane Number इसका क्या आ गया, एट्टी आ गया। Got it. तो परसेंटेज कुछ भी है, आपको तो ये देखना है इसका Octane Number क्या है। ओके, अगर आपको इसका Octane Number पता है तो आप उससे सिंपली मल्टीप्लाई करके उसका Octane Number निकाल पाओगे। अब now we will see the anti knocking agents. Anti knocking agents is something कि जो Knocking टेंडेंसी को रिड्यूस कर सकते हैं by adding some component into the fuel. तो कुछ ऐसे कंपोनेंट्स हैं जिनको अपन अगर फ्यूल में ऐड कर दे तो Knocking घट सकती है। This components and this compound sorry this compounds added into the petrol to control the knocking are called the anti-knocking agents. वो एजेंट्स जो Knocking को कंट्रोल कर सकते हैं, that is anti-knocking agents. For example we have tetraethyl lead, that is your T L P B C two H five का whole four, and tetramethyl lead T M L which is P B C H three का whole four. Okay, so the mixture of this and this is used as anti-knocking agent. दोनों का मिक्सचर किया जाता है। So we we what we are doing at here, let's need to understand कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि अपन क्या कर रहे हैं, यहाँ पे यूज कर रहे हैं कि एथिलीन डाई ब्रोमाइड यूज कर रहे हैं, जिसमें अपन ओनली पीबी या पीबीओ यूज करते हैं, ठीक है। इन दोनों को यूज़ करने का बेनिफिट यहाँ पे ये है कि जो आपका यहाँ पर प्रोडक्ट बनता है ना, वो एज ए गैस बनता है, और गैस तो एस्केप हो सकती है, उड़ सकती है हवा में, तो वहाँ पर जमेगा नहीं, सॉलिड फॉर्म में कुछ भी नहीं बनेगा। So we can use at this. So plus में C H two, double bond में सी एच टू आ गया। Again we can say the lead जो है हैलाइड का, वो एक तरह से पॉइजनस होता है ह्यूमन एंड एनिमल्स के लिए, सो इसको यूज करना डिस्करेज किया जाता है। Now we will see reforming. Reforming क्यों करनी चाहिए, इसके पीछे एक कारण है। अभी अपन ने पढ़ा Knocking. Knocking में सबसे पहला कारण था स्ट्रेट चेन अगर मॉलिक्यूल्स है तो वो सब ज़्यादा Knocking बना रहे हैं, तो क्यों ना अपन ऐसा करें कि स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन को ब्रांच चेन कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर दें जिसकी Knocking कम है, ठीक है। अगर ऐसा है तो वी कैन डू दिस। तो reforming we are using, that's why. तो reforming एक process involving modification of the structure of the molecule by the action of heat, pressure and the catalyst to give the high octane petrol and the petrol chemicals feed stock. High octane in the sense कि Anti-Knocking सबसे ज़्यादा हो। Anti-Knocking किसके पास होगी? जिसके पास Knocking सबसे कम होगी। एंड हमें पता है कि स्ट्रेट से कम है ब्रांच में Knocking, सो इसका हाई ऑक्टेन होगा obviously. So we can try to reform the straight chain hydrocarbon uh, carbon into the branch chain compounds. So anti-knock characteristics of a gasoline can be improved by reforming, जिसमें पैराफाइन को अपन आइसोपैराफाइन बदल देंगे जिसका ऑक्टेन बढ़िया है नंबर। पैराफाइन को नेफ्थलीन्स में कर देंगे जिसका Octane Number बढ़िया है as compare to this. And naphthalenes को भी आगे एरोमेटिक्स में कन्वर्ट कर देंगे जिसका क्या बढ़िया है, Octane Number बढ़िया है। Now if we see the process of this one, so like अगर अपने पास ये है नंबर है स्ट्रेट वाला, इसमें कैटलिस्ट डाल देंगे एंड अपन इसको इस तरह से फॉर्म कर देंगे, विच इज हाँ your branch chain compound. And similarly अगर ये है तो इसको मैं ब्रांच चेन में या साइक्लिक फॉर्म में कन्वर्ट कर दूंगा। ये आपका हो गया बेंजीन, राइट, एंड ये आपका हाइड्रोजन यहाँ पे रिलीज हो गया। तो आपका रिफॉर्मिंग है वो कई तरीके से कर सकते हैं, like we have thermal way, we have the catalyst way. Thermal में क्या होगा, आपके पास एब्सेंस होगी कैटलिस्ट की एंड आपका प्रेशर होगा 85 ATM यानी atmosphere 500 to 600 degree Celsius and straight run gasoline को आप यहाँ पे यूज़ करने वाले हो। अगर मैं आपको इसका डायग्राम शो करूँ, so in this diagram we can see यहाँ पे स्ट्रेट चेन आपका गैसोलीन फीड स्टॉक गया, हीटर में गया, वहाँ से क्वेंजर में गया जहाँ पे उसको बुझाया जाएगा एंड ऑयल को निकाला जाएगा। ऑयल को आप जाएगा फ्रैक्शनर में जहाँ पर अलग अलग फ्रैक्शन में वो डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। एंड जो गैस होगी वो ऊपर से निकल जाएगी, जो क्रूड ऑयल होगा वो आगे शिफ्ट हो जाएगा, that will go into the streamer जहाँ पे स्ट्रीम बन जाएगी। एंड फाइनली वो स्टेबलाइजर के पास जाएगा जहाँ पर कंडेंस गैस को साइड में कर दिया जाएगा, यानी गैस हट जाएगी एंड रिफॉर्म्ड गैसोलीन आपको यहाँ पे मिल जाएगा भैया, ठीक है। तो इसके अंदर कैटलिस्ट का कहीं नीड नहीं पड़ रहा है। अगर मैं बात करूँ कैटलिस्ट की आपकी रिफॉर्मिंग की, तो, तो ये डायग्राम है अपना कैटलिस्ट का रिफॉर्मिंग का, जिसके अंदर हमें पता है प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट होती है 460 डिग्री से Celsius temperature, 35 to 50 degree atmosphere pressure होता है, एंड फिक्स्ड बेड कैटलिस्ट होता है, एक होता है moving bed, we can use any one of this, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे देखो लो बॉइलिंग कंपोनेंट्स है एंड यहाँ पे गैसोलीन फीड को इंजेक्ट किया जा रहा है। फ्रैक्शनल के अकॉर्डिंग अलग अलग डिवाइड हो जाएंगे एंड यहाँ पर क्या होगा, गैसोलीन होगी ऊपर की साइड में, ठीक है, एंड फ्रैक्शन के अकॉर्डिंग, ठीक है। यहाँ पे हीटर लग रहा है 500 डिग्री सेल्सियस पे। देन यहाँ से अपन एच टू गैस का कंप्रेशन डाल रहे हैं। That process will come at the last. Before of that we are using at the compressor at this side and heater लग रहे हैं यहाँ पर, ओके। एंड सिमिलरली फ्रैक्शनल, मतलब कुल मिला के जो फिक्स्ड बेड कैटलिस्ट अपन ने पढ़ा था ना लास्ट वीडियो में, वो की वही रिफॉर्मिंग प्रोसेस है जिसमें अपन स्ट्रेट चेन को किस में कन्वर्ट करें, ब्रांच चेन कंपाउंड के अंदर कन्वर्ट कर पा रहे हैं। और भी रिफॉर्मिंग्स होती है, for examples now we will see some reforming reactions. Very first is dehydrogenation in which cyclic alkene को अंडरगोज किया जाता है to form the aromatic compounds, ठीक है। यानी कि स्ट्रेट फॉरवर्ड सम हाउ को अपन ब्रांच कंपाउंड में कन्वर्ट कर पा रहे हैं। लाइक ये आपका सिंपल था, इसको आपने फर्दर बेंजीन में कन्वर्ट कर दिया, राइट। तो इसके अंदर ये क्या हुआ, डबल बॉन्ड्स आ गए, ओके। सिमिलरली यहाँ पे एक आपका सिंगल बॉन्ड्स के थे, अंदर यहाँ पे, अ, टोल्यूसिन बन गया, इसके अंदर भी देखो तीन बॉन्ड आ गए, 1 2 3, तो इस सर्कल तीन बॉन्ड को तो शो करता है। सेकंड है आपका डिहाइड्रोसाइक्लाइजेशन, जिसमें एन एल्कलीन्स को पहले साइकिल एल्कलीन में कन्वर्ट किया जाता है, फिर साइकिल एल्कलीन किसके द्वारा हैंडल होती है, जो अब ये पढ़ा है ना अपन डिहाइड्रोजनेशन, उसके थ्रू हो जाती है कन्वर्ट। तो डिहाइड्रोसाइक्लाइजेशन के अंदर एन हेप्टेन लिया आपने, एच टू हटाया, फिर ये बेंजीन टाइप समथिंग बन गया, बेंजीन टाइप नहीं मिथाइल साइक्लोहेक्सेन बन गया, फिर इसको और फर्दर अपने कन्वर्ट करके वापस टोलुसिन बना दिया। Got it. थर्ड है, थर्ड है अपना आइसोमेरिजेशन। आइसोमेरिजेशन के अंदर क्या हो रहा है, यहाँ पे अपन, अ, एक स्ट्रेट चेन कंपाउंड को ब्रांच्ड हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट कर रहे हैं। देख पा रहे हो क्यों कर रहे हैं अपन, ताकि अपन को हाई Octane Number मिल जाए, दैट्स वाई, ओके। तो रिफॉर्मिंग अपन परफॉर्म कर रहे हैं। हाइड्रोक्रैकिंग, हाइड्रोक्रैकिंग क्या कर रही है, यहाँ पे क्या होता है, N paraffin are mixed with the hydrogen होता है एंड उसको कैटलिस्ट के थ्रू पास किया जाता है, जिसके थ्रू क्या होता है, जो हाइड्रोक्रैकिंग होते हैं वो अपनी जगह ले लेते हैं और हायर हाइड्रोकार्बन्स के रूप में फॉर्म हो जाते हैं। इफ आई शो यू, जैसे कि आपका एन डिकेन है वो एन पेंटेन में कन्वर्ट हो गया, तो यही तो यहाँ पे प्रोसेस हुई है कि हायर हाइड्रोकार्बन यहाँ पे फॉर्म हो गया। तो ये थे कुछ तो हमारे डिहाइड्रेशन, डिहाइड्रोसाइक्लाइजेशन, आइसोमेरिज्म, हाइड्रोक्रैकिंग, ठीक है, थर्मल रिफॉर्मिंग, कैटलिस्ट रिफॉर्मिंग। सो ये कुछ चीज़ें थी जो हमने पढ़ी रिफॉर्मिंग के अंदर and we have done, okay. मिलता रहे इस वीडियो के साथ में। जय हिंद, जय Bharat, thank you so much. And video को लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, ओके।